नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का the study line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे वर्तमान में कौन क्या है और ये सभी अक्टूबर मंथ का अपडेट है। और इससे जो है हम लोग ये नंबर पार्ट 2 है। पार्ट 1 मैंने ऑलरेडी आप लोगों को 33 क्वेश्चंस करवा दिया है फुल डिटेल से। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो मैं आपको आई बटन पे लिंक दे दूंगा, यहाँ पे आप लोग जा कर के उसे देख लीजिएगा। मैं दो पार्ट में इस वीडियो को बना रहा हूँ, जो कि पार्ट 1 मैंने 33 क्वेश्चंस का ऑलरेडी अपलोड कर दिया है और बहुत ही अच्छे से मैंने बताया आप लोगों को, जा कर के आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। और ये अब यहाँ से हम लोग जो है पार्ट 2 कवर करेंगे और यहाँ पे टोटल क्वेश्चंस यहाँ पे कवर कर लेंगे। अगर आप लोग कहेंगे तो ये मैं दोनों पार्ट 1 पार्ट 2 दोनों को ऐड करके एक वीडियो बना करके आपको भी जो है प्रोवाइड करा सकता हूँ, ठीक है। लेकिन इससे पहले हम लोग पार्ट 2 को कवर करेंगे। चलिए, पार्ट 2 में सबसे पहला क्वेश्चन है कि 7वें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा अशोक कुमार माथुर, ये 7वें वेतन आयोग के अध्यक्ष हैं। अच्छा, ये 7वें वेतन आयोग के अध्यक्ष हैं, तो वेतन आयोग ये क्या होता है? तो देखिए फ्रेंड्स, जो वेतन आयोग होते हैं वो जो है एक वेतन से संबंधित जितने भी काम होते हैं ना, वो वेतन आयोग ही करते हैं, ठीक है। जो कि प्रेजेंट टाइम में कौन है? अशोक कुमार माथुर, ठीक है। नेक्स्ट है 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा NK Singh, ये 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, ठीक है। अच्छा, ये वित्त आयोग का क्या काम है? तो देखिए, वित्त आयोग का ये काम है फ्रेंड्स कि ये भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो उनको सिफारिश करते हैं। क्या सिफारिश करते हैं? तो ये बताते हैं कि जो संघ राज्य है यानी कि केंद्र शासित प्रदेश अथवा जो राज्य हैं वहाँ से कर को किस तरह से शुद्ध प्राप्ति वहाँ से की जा सकती है और कैसे उनको वितरित किया जा सकता है, ये बताया जाता है वित्त आयोग के द्वारा, ठीक है, जो कि NK Singh है अभी प्रेजेंट टाइम में। नेक्स्ट यहाँ पे लोक लेखा समिति के अध्यक्ष कौन है? तो इसका राइट आंसर है अधीर रंजन चौधरी, ये लोक लेखा समिति के अध्यक्ष हैं। लोक लेखा, इसको इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? Chairman of public accounts committee. अच्छा, ये इनका काम क्या होता है लोक लेखा समिति? देखिए, ये सब जो भाषा है आप लोगों को थोड़ा समझना होगा। ये जो लोक लेखा समिति होते हैं इसका मुख्य काम होता है कि जो सरकारी खर्चे होते हैं उनके खातों की जांच करना, वो लोक लेखा समिति के अध्यक्ष का काम होता है, जो कि प्रेजेंट टाइम में अधीर रंजन चौधरी हैं। एक ज़रूरी सूचना फ्रेंड्स, अगर आप लोग SSC का स्कॉलरशिप टेस्ट लेना चाहते हैं या फिर इसमें आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग एवरी संडे 12 बजे जो है स्कॉलरशिप में ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है आप लोगों के लिए क्योंकि यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप मिलेगा। स्कॉलरशिप में क्या मिलेगा? अगर आप लोग इसमें भाग लेंगे तो 40 क्वेश्चन दिया जाएगा और 50 मिनट का समय दिया जाएगा, ठीक है। इसमें भाग लेने के बाद अगर आप लोग रैंक लाते हैं, रैंक में क्या, अगर आप लोग रैंक 1 से 3 लाते हैं तो आपको 1 साल का SSC का प्लस सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री में मिलेगा।
और ये आपको Unacademy Combat में मिलेगा, ठीक है। और इनका लिंक मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग जाकर के चेकआउट कीजिए और ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करते समय अगर आपसे पूछे कोई कोड, तो कोड में बताना है अपने चैनल का नाम, कौन सा नाम, The Study Line. क्या लगाना है, The Study Line, ठीक है। ये आपको लगा देना है, आपको डिस्काउंट या फिर जो भी बेनिफिट मिलना होगा वो मिल जाएगा। रैंक यहाँ पे आपके बीच यहाँ पे शेयर किया हुआ है, आप लोग देख लीजिए। और यहाँ पे रैंक 1000 तक के बच्चों के लिए है, ठीक है। तो आप लोग जाकर के ज़रूर इसमें ज्वाइन कीजिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, प्राकलन समिति के अध्यक्ष कौन है? तो प्राकलन समिति के अध्यक्ष गिरीश बापट होते हैं। ध्यान ये रखना है फ्रेंड्स कि प्राकलन समिति में लोकसभा के 30 सदस्य होते हैं। कितने? लोकसभा के 30 सदस्य होते हैं। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आप ये भी ध्यान रखिएगा कि प्राकलन समिति में कुल लोकसभा के कितने अध्यक्ष यानी कितने सदस्य होते हैं? 30 सदस्य होते हैं। और ये सिर्फ इसमें लोकसभा के ही अध्यक्ष यानी कि सदस्य होते हैं, ठीक है। और प्राकलन समिति इनका भी काम होता है कि जो सरकारी जो खर्च होते हैं, जो धन होते हैं, उनका जो व्यय होता है, उनका अनुमान की जांच पड़ताल जो करते हैं वो प्राकलन समिति ही करते हैं, ठीक है। और इसका आलोचना भी करते हैं और साथ ही साथ सुझाव भी देते हैं कि सरकारी जो फिजूल खर्ची है उस पर रोक कैसे लगाया जा सकता है, ठीक है। ये काम होता है प्राकलन समिति का। उम्मीद है आपको समझ में आ रही होगी। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। अगला है, केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो प्रसून जोशी, ये केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष हैं। भारत में जितने भी फ्रेंड्स टेलीविज़न होता है या फिर फिल्म जो धारावाहिक होते हैं, ये सभी विज्ञापन, इनकी समीक्षा संबंधी जो काम करती है वो केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड का होता है, जो कि प्रेजेंट टाइम में कौन है? प्रसून जोशी है। कौन है? प्रसून जोशी। नेक्स्ट यहाँ पे SBI के प्रमुख कौन है? तो दिनेश कुमार खाड़ा, ये SBI के प्रमुख है। अच्छा, SBI इसका फुल फॉर्म क्या होता है? State Bank of India. SBI से क्या क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है? एक तो आपको इसका पुराना नाम पूछा जा सकता है, तो SBI का पुराना नाम है Imperial Bank of India. SBI इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1 जुलाई 1955 को। कब? 1 जुलाई 1955 को इसकी स्थापना हुई थी। और इनका मुख्यालय कहाँ पे है? तो हेड क्वार्टर है इनका मुंबई में, ठीक है। इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। साथ ही साथ ये जो है SBI Bharat का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक है। और SBI का टैग लाइन क्या है? तो SBI का टैग लाइन होता है friends, the banker to every Indian. क्या होता है? The banker to every Indian, ये SBI का टैग लाइन है। आगे यहाँ पे RBI यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भारत का केंद्रीय बैंक है। भारत का केंद्रीय बैंक कौन है? RBI। और भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक कौन था? SBI, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोनों में अंतर है। केंद्रीय बैंक पूछे तो RBI और आपका व्यापारिक बैंक पूछे तो SBI जो सबसे बड़ा है, ठीक है, भारत में।
यहाँ पे पूछा गया आरबीआई के बारे में, तो आरबीआई के भी प्रेजेंट टाइम में शक्तिकांत दास है। कौन है? शक्तिकांत दास, ये आरबीआई के गवर्नर हैं। साथ ही साथ यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेगा वो बनेगा आपका यहाँ से। यहाँ पे लिखा गया है कि जो आरबीआई है उसका पहला मुख्य वित्तीय अधिकारी, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं सीएफओ, मतलब चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, यानी कि मुख्य वित्तीय अधिकारी, ये पहली बार बने हैं आरबीआई में। और कौन बने हैं? सुधा बालकृष्णन। इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। अब हम लोग यहाँ पे आरबीआई के बारे में बात कर रहे हैं। आरबीआई से कुछ क्वेश्चंस पूछा जाता है। क्या सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा आरबीआई की स्थापना कब हुई थी, तब आपको बताना 1 अप्रैल 1935 को। कब? 1 अप्रैल 1935 को। और एसबीआई की कब हुई थी? 1 जुलाई 1955। दोनों को कंपेयर कीजिएगा फ्रेंड्स। एसबीआई की स्थापना 1 जुलाई 1955 और आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935। अच्छा, इसकी जब स्थापना हुई थी आरबीआई की तो कलकत्ता में हुई थी, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो मुंबई में। कहाँ पे? मुंबई में। तब आप कहेंगे कि सर ये मुंबई कब शिफ्ट हो गया? तो 1937 में। कब? 1937 में इनका जो है, इनको आरबीआई का जो मुख्यालय है वो मुंबई बना दिया गया। ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। साथ ही साथ इंपॉर्टेंट ये रहेगा कि भारत का जो ये सबसे बड़ा केंद्रीय बैंक, यानी कि एक तरह से केंद्रीय बैंक के बारे में बोले तो भारत का केंद्रीय बैंक आरबीआई होता है। आरबीआई का टैगलाइन क्या होता है? तो ग्राहक के लिए जो टैगलाइन लाया गया है फ्रेंड्स आरबीआई के द्वारा, वो है आरबीआई कहता है जानकार बनिए सतर्क रहिए। ये आरबीआई का टैगलाइन है जो कि ग्राहक के लिए है। आगे यहाँ पे विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? इसका राइट आंसर होगा डेविड मालपास। ये विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1944 में विश्व बैंक की स्थापना हुई थी। अच्छा, इनका मुख्यालय कहाँ है विश्व बैंक का? तो ये वाशिंगटन डीसी में है। फ्रेंड्स आपको ध्यान ये रखना है कि जो विश्व बैंक होते हैं, अच्छा ये आपके मन में कभी कभी सवाल आता होगा फ्रेंड्स कि ये जो विश्व बैंक है आखिर ये करते क्या है? नाम है विश्व बैंक, तो आखिर इनका काम क्या है, यानी कि करते क्या है और सब देशों के लिए। तो ये जो जितने भी इनके सदस्य देश हैं, किसका, जो भी विश्व बैंक का जो सदस्य देश है, खास करके जो विकासशील देश हैं, जो अभी विकास कर रहे हैं, ठीक है, विकसित नहीं हुए हैं, विकास कर रहे हैं, खास करके उन देशों में विकास कार्यों के लिए ऋण मुहैया कराती है, यानी कि ऋण देती है कौन? विश्व बैंक। और करीबन 5 से 20 साल के अवधि के लिए जो है ये ऋण प्रोवाइड कराती है। लगभग इसमें जो विश्व बैंक में 189 देश इसमें शामिल है, जो कि लेटेस्ट जो कि 189वां देश है वो है नौरू। ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। साथ ही साथ ये जो मानवीय पूंजी सूचकांक होता है वो विश्व बैंक ही जारी करता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट, एशियाई विकास बैंक के अध्यक्ष कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा मसात्सुगु असाकावा। ये जो एशियाई विकास बैंक है उनके अध्यक्ष हैं। बात करें यहाँ पे एशियाई विकास बैंक, यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं हम लोग इसको ADB। ठीक है, ADB का जो है ये मुख्यालय कहाँ पे है? तो मनीला में। मनीला कहाँ पे? फिलीपींस में। ठीक है, साथ ही साथ जो ADB है यानी कि एशियाई विकास बैंक जो है, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 19 दिसंबर 1966 को इसकी स्थापना हुई थी। कब? 1966 को इसकी स्थापना हुई थी। बात करें यहाँ पे विश्व बैंक की तो 1944 में, लेकिन एशियाई विकास बैंक का 1966 में। इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे सेबी यानी कि जो कि यहाँ पे अजय त्यागी है, सेबी, इनका जो फुल फॉर्म होता है सेबी का क्या होता है? Securities and exchange board of India. इनके जो प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष है वो है अजय त्यागी। देखिए फ्रेंड्स, सेबी का जो हिंदी अगर बोले हम लोग, इंग्लिश तो हो गया securities and exchange board of India, लेकिन हिंदी में क्या बोलते हैं हम लोग इसको? भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड। अच्छा, इनकी स्थापना कब हुई थी? देखिए यहाँ से आपको दो चीज़ें याद रखनी है, एक तो इसकी स्थापना, साथ ही साथ इनको दर्जा कब मिला। देखिए इसकी स्थापना 1988 में होती है। कब? 1988 में, और 4 साल बाद यानी कि 1992 में इनको दर्जा मिलता है SBI को। ठीक है, दोनों चीज़ याद रखिएगा, दोनों एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं कि SBI की स्थापना कब हुई, तब बताना 1988 में, लेकिन SBI को दर्जा कब मिला तो 1992 में। इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। साथ ही साथ इनका जो मुख्यालय है वो कहाँ पे है? मुंबई में। देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं 3-4 चीज़ बताता हूँ, कौन कौन सा, RBI, SBI, SEBI, LIC, BCCI, इन सभी का मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में। ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे LIC के अध्यक्ष कौन है? तो MR Kumar, ये LIC के अध्यक्ष हैं। बात कर LIC क्या, तो अभी जस्ट मैंने आपको बताया LIC का भी मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में। LIC का स्थापना 1956 में होती है। कब? 1956 में LIC की स्थापना होती है। LIC का फुल फॉर्म होता है life insurance corporation of India, Hindi में हम लोग बोलते हैं भारतीय जीवन बीमा निगम। ठीक है, और हम लोग यहाँ पे तो इतना समझ गए, अब देखते हैं आगे क्या। आगे इसरो, इसरो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसरो से कई बार एग्जाम में पूछा जाता है क्या, सबसे पहले इसरो का आपसे पूछा जाता है मुख्यालय, तो ध्यान ये रखना है कि इसरो का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? तो बेंगलुरु में है। कहाँ पे है? बेंगलुरु, जो कि कर्नाटक में है। ठीक है, ध्यान ये रखना है फ्रेंड्स, इसरो से और क्वेश्चन पूछा जाता है क्या, दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा इसरो के संस्थापक कौन है? तो विक्रम साराभाई। कौन है? विक्रम साराभाई। इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और ये भारत का राष्ट्रीय अंतरिक्ष संस्थान है। इसको समझने के लिए आप इस तरह से समझ सकते हैं, जिस तरह अमेरिका का नासा है फ्रेंड्स सरकारी, उसी तरह भारत का इसरो है सरकारी। ठीक है, ये राष्ट्रीय अंतरिक्ष संस्थान है। बात करें यहाँ पे इसकी स्थापना कब हुई थी, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो 15 अगस्त, कब? तो 15 अगस्त 1969 को इनकी स्थापना हुई थी। ठीक है, ध्यान ये रखना है प्रेजेंट टाइम में इसरो का जो यानी कि इसरो के जो अध्यक्ष है वो है के सिवान। ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हम लोग बात करें यहाँ पे DRDO, जो कि अभी प्रेजेंट टाइम में DRDO के अध्यक्ष कौन है?
सतीश रेड्डी। कौन है? सतीश रेड्डी। DRDO, इनका फुल फॉर्म क्या होता है? Defence research and development organisation. ये DRDO का फुल फॉर्म। हिंदी में हम लोग बोलते हैं इसको रक्षा अनुसंधान विकास संगठन, ठीक है। क्या होता है? रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। अच्छा, ये काम क्या करती है DRDO, ये आपके लिए जानना जरूरी है, ठीक है। देखिए, आपके मन में कुछ कुछ ऐसे चीज़ें आती है जो मैं आपको यहाँ पे क्लियर करके चलता हूँ, ठीक है। इसलिए मैं पार्ट 1 पार्ट 2 बनाता हूँ क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो जाता है, ठीक है। तो DRDO का काम होता है कि जो भारत की जितना भी रक्षा संबंधी जो काम होता है, आधुनिक हथियार बनाना या फिर नए नए उपकरण बनाना, ये सभी काम जो है DRDO के आमतौर पे करते हैं DRDO ही, ठीक है। इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है BCCI के अध्यक्ष कौन है? तो सौरभ गांगुली अभी प्रेजेंट टाइम में BCCI के अध्यक्ष हैं। BCCI इसका हिंदी यानी कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Board of control for cricket in India. अच्छा, इनका हिंदी क्या होता है? तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड। ध्यान ये रखना है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना कई बार एग्जाम में पूछा गया है BCCI का, तो 1928 में इसकी स्थापना होती है। किसका? BCCI। अच्छा, BCCI ये क्या है? तो आप जो क्रिकेट देखते हैं भारत में फ्रेंड्स, जो भारत का जो भी क्रिकेट होता है वो रेगुलेट कौन करती है भारत में? वो BCCI करती है, ठीक है, भारत का जो होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात करें हम लोग BCCI के भी प्रेजेंट टाइम में कौन है? तो जय शाह है। क्या है? जय, यहाँ पे जी हो गया है, इसको काट लीजिएगा, जय कर लीजिएगा, ठीक है। जय शाह ये BCCI के सचिव हैं और CEO कौन है? हेमांग अमीन, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपके लिए मैंने यहाँ पे नोट करके अलग से लाया है कि अगर आपसे पूछे भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन है? रवि शास्त्री। भारतीय महिला क्रिकेट के टीम के कोच कौन है? रमेश पोवार। भारतीय हॉकी टीम के कोच कौन है? ग्राहम रीड, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? ज्ञानेंद्रो निगोबोम। अब भारतीय फुटबॉल टीम के कोच कौन है? इगोर स्टीमैक, जो कि क्रोएशिया के हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है, रख लीजिएगा, ठीक है। आगे ICC के अध्यक्ष कौन है? तो ग्रेग बार्कले, ये ICC के अध्यक्ष हैं। और ध्यान ये रखना है कि ICC के अभी प्रेजेंट टाइम में कार्यकारी जो CEO बने हैं वो है जियोफ एलार्डिस। ये जो है अभी प्रेजेंट टाइम में ICC के कार्यकारी रूप के यानी कि कार्यकारी रूप में CEO बने हैं ICC के। अब हम लोग यहाँ पे बात करें ICC के बारे में, यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। ये क्या है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जो क्रिकेट होता है फ्रेंड्स, उसको रेगुलेट कौन करती है? वो करती है ICC। इनका मुख्यालय कहाँ पे है? दुबई। दुबई कहाँ है? UAE में है, ठीक है। संयुक्त अरब अमीरात में जो है ये दुबई है और यहीं पे यानी कि दुबई में ही ICC का मुख्यालय है। बात करें इसकी स्थापना कब हुई थी? 1909 में। लेकिन बात करें BCCI की स्थापना कब हुई थी? तो 1928 में। कब? 1928 में। और ICC का 1909 में। और दोनों क्रिकेट से संबंधित है। BCCI जो है ये भारत के लिए है और ICC जो है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर है, ठीक है, क्रिकेट के लिए। चलिए आगे देखते हैं, आगे FIFA।
फीफा के अध्यक्ष कौन है? तो जियानी इन्फेंटिनो, ये फीफा के अध्यक्ष हैं अभी प्रेजेंट टाइम में। फीफा का फुल फॉर्म होता है federation international de football association. इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1904 में इसकी स्थापना हुई थी पेरिस में। लेकिन इनका जो मुख्यालय है फीफा का ज्यूरिख, ज्यूरिख कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। अच्छा, फीफा क्या है? तो आपको मैंने फुल फॉर्म में ही बताया, फुटबॉल से संबंधित, यानी कि ये फुटबॉल का अंतर्राष्ट्रीय नियंत्रक निकाय है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका UNO, important रहेगा। UNO के अभी प्रेजेंट टाइम में महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटेरस। ध्यान ये रखना है फ्रेंड्स, UNO के जो आधिकारिक भाषा है जो कि मान्यता प्राप्त है वो कुल 6 है, लेकिन जो UNO में जो कार्यालय में भाषा चलती है वो 2 चलती है। कौन कौन? एक इंग्लिश और दूसरा फ्रेंच। वैसे तो आपको 6 भाषा देखने को मिलता है आधिकारिक रूप से, लेकिन जो वहाँ पे कार्यालय में जो भाषा चलती है वो 2, कौन कौन सा? एक है आपका फ्रेंच और दूसरा इंग्लिश। अच्छा, UNO से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, क्या UNO की स्थापना कब होती है? यानी कि 24 अक्टूबर कब होती है? 24 अक्टूबर 1945 को UNO की स्थापना होती है। और ठीक 6 दिन बाद यानी कि 30 तारीख यानी 30 अक्टूबर 1945 को भारत इसमें शामिल हो जाता है, ठीक है। ट्रिक के रूप में याद क्या रखना है, 6 दिन बाद भारत शामिल हो जाता है इसमें, ठीक है। अच्छा, UNO ये क्या करती है? तो UNO जो है एक इनका फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। ये एक तरह से अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, आर्थिक विकास, सामाजिक प्रगति या फिर बोले विश्व शांति के लिए कार्य करती है, ठीक है। UNO से कुछ और क्वेश्चंस पूछा जाता है, ध्यान ये रखना है। अगर आपसे पूछे UNO के अस्थायी सदस्य कितने हैं तो 5 बोलेंगे आप, अब सर 5 कौन कौन सा देश है? ध्यान ये रखना है। अपना जो एशिया देश है, एशिया में 2, आप ध्यान में रखिए, एशिया में कौन 2 पावरफुल है? एक तो आपका चाइना आ जाएगा, ठीक है, दूसरा कौन आएगा? रूस। तो 2 इधर से हो गया यानी कि एशिया से। अब हम लोग जो है इधर चलेंगे, भारत के इस साइड में चलेंगे, यूरोप साइड में। यूरोप साइड में 2 आपको ध्यान रखना है। 2 में कौन कौन इंपॉर्टेंट होगा? एक होगा आपका ब्रिटेन, सोचिए देखिए ब्रिटेन होगा और दूसरा फ्रांस होगा, पावरफुल होगा ना। तो इधर एशिया में 2 हो गया, कौन कौन? चीन और रूस। और फ्रांस में यानी कि यूरोप में हो गया ब्रिटेन और फ्रांस। और एक सबसे बड़ा जो पावरफुल है कौन है? वो अमेरिका। तो ऐसे ही आपको ध्यान तोड़ तोड़ के याद रखना है। सबसे जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो अमेरिका रहेगा, फिर जब यूरोप में आएंगे तो फ्रांस और ब्रिटेन, और एशिया में आएंगे तो चीन और रूस। ये 5 देश जो है UNO के अस्थायी सदस्य हैं। और वो अस्थायी सदस्य कितने हैं? तो टोटल 10 हैं, जो कि 2 साल के लिए वो अस्थायी सदस्य के रूप में चुना जाता है, ठीक है। आगे यहाँ पे अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय के मंत्री कौन है? तो मुख्तार अब्बास नकवी। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए मैंने यहाँ पे नोट डाउन कर दिया है। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैंने पार्ट 2 भी कंप्लीट कर दिया। मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए पार्ट 1 और पार्ट 2 होगा तो मैं दोनों को एक साथ ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो आप लोग उसे भी देख लीजिएगा। मैंने यहाँ पे 2 पार्ट में डिवाइड करके आपको बताया और अच्छे से समझाया। उम्मीद करता हूँ कि सभी क्वेश्चंस आपके जीवन के लिए बहुत ही कारगर साबित हो। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।